ए गाईस तुझाज़ा कि आप सब जानते हैं कि वैनम 3 गणफर्म हो चुकी है जिसके गणफर्मसन को सोनी वालों नहीं दी थी तब से लोगों के मन में एक ही बात चल रही है कि क्या इस मूबी का विलन कौन हो सकता है तो आज हम इसी टॉपिक उपर बात करेंगे तो चली व चाहिए। उन पर एक सब्कारप बार्ट एक सब्सक्राइब करता है जिससे कि वैनम क्या इसे कि वैनम स्पाइडर मन से फाइट नहीं कर पाता है पर वह अभी भी स्पाइडर मन को झोंड़ रहा होगा पुए मोश्च पहली अपने इनिवर्स में जहां उसको मिलेगा वेनम टू में कारनेज से फाइट के दोरांचा पैट्रिंग मुलिगन मर जाता है तब उस टाइम उसकी आइस ब्लू गलो करना थी जो कि साब बताती है कि इस मुवी में मुश्ट पॉबली टॉक्सिंग बनेगा और एक तरह से उस मुवी का मेन विलन भी आई होगा टॉक्सि एसिह पाइडरमैन को मिलका मारने के लिए हाथ मिलाने को कहता है जिसने मॉर्बिस भी हां कह देता है तो हो सकता youngest को टुड़ने दुड़ते उनकी मुलकात वेनमसे हो जो खुद भी मारनना चाता है तो हो सकता है कि यह तीनों मिलके टीम बना ले और खूधना इस्टाट कर लगता है तो लो गलती से स्पाइडर मैन समझके उसके उपर हमला करना इस्टाट कर दें उससी बीच हमारा एंडू गरफिल्ड वाला स्पाइडर मैन रोज की तरह जोन के खिलाब लड़ने के लिए इस बिल्डिंग से उस बिल्डिंग लटक लटक के उड़ता दिखाई दे तभी उसकी नेजरी चारोग उपर पड़ती है जो आपस में लड़ रहे होते हैं और स्पाइडर मैन उनके बीच जाके स्पाइड को रुकवाने के कोशिज करेगा तभी वल्चर मॉर्वियस और वैनम तीनों मिलके स्पाइडर मैन पर हमला कर देंगे स्पाइड के दौरा वल्चर वहां से कमजीवर पड़ेगा तभी एंट्री होगी टॉक्सीन की वल्चर और टॉक्सीन एक साथ मिलके इनूई वह फ्राइट करने लगे और लेयोगे तो उल्टी कर देंगे Kenya से सभी स्पाइडन हो जाएंगे और कार्णेज टॉक्सीन के साथ मिलके बन जाएगा एक्सल्यूट कार्णेज जो आम अगले पार्ट में देखने को मिलेगा तो इसपी कश भी कनफर्म नहीं है तो हमको भी कुछ भी बोल नहीं सकते हैं गलत भी हो दखता है और सफर्पर आप बताओ कि क्या आशा होना पॉस हुई हुई अर देच चटने लड़िंग छुषए हाँ